Hello students, welcome to Aarti education world. Dear students, इस वीडियो के अंदर हम आपकी नाइन्थ क्लास की सामाजिक विज्ञान विषय की जो worksheet आई है, worksheet नंबर 32 और जिसकी दिनांक है 17 September 2020, उसको पढ़ेंगे, समझेंगे और सारे प्रश्नों के उत्तर भी करेंगे। सामाजिक विज्ञान में लोकतंत्र लोकतांत्रिक राजनीति से जो हमारा चैप्टर चल रहा है चुनावी राजनीति, और चुनावी राजनीति बड़ा ही दिलचस्प टॉपिक है क्योंकि हम सब सब लोगों से जुड़ा हुआ है। तो उसमें हम पढ़ रहे हैं, जो आज पढ़ेंगे हमारी चुनाव प्रणाली के बारे में, जो आपको ये worksheet 32 बताएगी। देखिए, भारत में आम चुनाव होते हैं। हमारे देश भारत में लोकसभा और विधानसभाओं के चुनाव हर पाँच साल बाद होते हैं। आप सब जानते हो पाँच साल का पाँच साल में सरकारें बदल जाती हैं, है ना, चाहे वो राज्य की सरकार हो और चाहे वो देश की सरकार हो, है ना, लोकसभा या विधानसभा दोनों। पाँच साल के बाद लोकसभा और विधानसभा भंग हो जाती है, है ना, भंग हो जाती हैं, फिर दोबारा से सरकार आती है। फिर सभी चुनाव क्षेत्रों में एक ही दिन या एक छोटे अंतराल में अलग अलग दिन चुनाव चुनाव होते हैं। फिर क्या होता है, जो सारे के सारे चुनाव क्षेत्र हैं या तो एक ही दिन होते हैं या फिर थोड़े टाइम पीरियड के बाद होते हैं, क्योंकि इतना नहीं मैनेज हो पाता, तो एक छोटे से किसी दो दिन बाद वहाँ है, एक दिन वहाँ है, इस तरीके से होता है। इसे हम आम चुनाव कहते हैं। तो आम चुनाव समझ गए क्या होता है, जब क्या होता है पाँच साल में जब लोकसभा या विधानसभा भंग हो जाती है और सारे के सारे जो चुनाव क्षेत्र हैं एक ही दिन या छोटे अंतराल में होते हैं। मान लो दिल्ली की विधानसभा भंग हो गई है पाँच साल में, तो फिर पूरी दिल्ली में, है ना, एक ही डेट में होंगे या तो, या फिर एक डेट अगर नहीं होगी तो दो डेट में, मतलब इस तरीके से, तीन डेट में इस तरीके से होंगे। ऐसे ही जैसे लोकसभा के चुनाव होने हैं पाँच साल में, तो वो क्या होते हैं, वो दो तीन हिस्सों में, क्योंकि पूरे देश में चुनाव होते हैं तो छोटे छोटे टाइम के बाद, एक दो दिन के बाद हर जगह चुनाव कर लिए जाते हैं, तो इसे हम बोलते हैं आम चुनाव। ठीक है, अब देखो, एक होता है आम चुनाव, एक होता है उपचुनाव भी होता है कभी कभी। कब होता है ये? जब होता है या तो किसी क्षेत्र का कोई मेंबर जो चुना गया है, जो प्रतिनिधि है, जो एमपी बना या एमएलए बना, उसकी या तो मृत्यु हो गई या फिर उसने रिजाइन कर दिया। रिजाइन क्यों करते हैं भला? अब सीट लेने के लिए लड़ते हैं चुनाव और फिर रिजाइन क्यों कर देते हैं? आपको पता ही है, क्योंकि दो दो जगह से कई बार कई लोग भर देते हैं और फिर वो एक जगह उसको उनको छोड़नी पड़ती है। तो वहाँ जो चुनाव होता है, जो लोग छोड़ देते हैं अपनी सीट को या फिर किसी की मृत्यु हो जाए, तो उसे हम बोलते हैं उपचुनाव। होपफुली आपको दोनों समझ में आ गए होंगे कि आम चुनाव क्या होते हैं और उपचुनाव क्या होते हैं। ठीक है, अब पढ़ते हैं चुनावी क्षेत्रों के बारे में। चुनावी क्षेत्र एक तो होता है निर्वाचन क्षेत्र। चुनाव के उद्देश्य से देश के अनेक क्षेत्रों में बांटा गया है देश को।
जिसे निर्वाचन क्षेत्र कहते हैं कि इस निर्वाचन क्षेत्र से वो उठे हैं पार्टी से, इस निर्वाचन क्षेत्र से मान लो कांग्रेस से उठे हैं तो इस निर्वाचन क्षेत्र से शर्मा जी लड़ेंगे, उस निर्वाचन क्षेत्र से आपके वर्मा जी लड़ेंगे। इस तरीके से एक क्षेत्र में रहने वाला जो मतदा मतदाता अपने एक प्रतिनिधि का चुनाव करते हैं, है ना। जो एक क्षेत्र में रहते हैं एक प्रतिनिधि चुने जाएंगे वहाँ से, ये तो नहीं कि तीन एमपी बन जाएंगे, एक ही बनेगा। जहां लोकसभा चुनाव क्षेत्र में चुने गए प्रतिनिधि को क्या बोलते हैं? एमपी को हम सांसद बोलते हैं हिंदी में, और राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को बोलते हैं विधायक। जो एमएलए होते हैं उन्हें हम विधायक बोलते हैं, और जो एमपी होते हैं उनको क्या बोलते हैं? सांसद। जो लोकसभा में चुने जाते हैं, मतलब जो हम जो जिसमें प्रधानमंत्री बनते हैं हमारे, जो सरकार बनाते हैं देश की उसको सांसद, और जो सरकार बनाते हैं राज्यों की उन वो होते हैं विधायक, ठीक है, एमएलए और एमपी। वार्ड, अब वार्ड होते हैं। इसी प्रकार पंचायती और नगर पालिकाओं को भी छोटे छोटे चुनाव क्षेत्रों में बांटा गया है। जो पंचायती हैं या नगर पालिका, गांव वाली जो जो व्यवस्था होती है चुनावों की उसे पंचायती, और जो शहरों में होती है उसे नगर पालिका कहते हैं, ये भी आप जानते होंगे। वो छोटे छोटे चुनाव क्षेत्र उनके बना लिए जाते हैं जिसे बोल, बोल देते हैं वार्ड, है ना, वार्ड नंबर इतना, वार्ड नंबर उतना। तो चुनाव क्षेत्र को कई बार हम सीट भी कहते हैं कि इस सीट से कौन खड़ा हुआ है, इस सीट से वो खड़ा हुआ है, इस तरीके से। तो हम या तो इसको निर्वाचन क्षेत्र बोलते हैं या आम भाषा में हम इसको सीट बोल लेते हैं, ठीक है। ये भी आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि हम लोगों से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। हम चुनावों में आप नहीं लेते अभी बच्चों तो, लेकिन कुछ दिन बाद लोगे तो आपको ये जानना भी जरूरी है और आपके सिलेबस का पार्ट तो है ही। आरक्षित चुनाव क्षेत्र क्या होता है अब ये समझिए। कुछ समझो कमजोर समझे जाने वाले समूह के लोग के पास चुनाव लड़ने और जीतने लायक जरूरी ना तो संसाधन होते, ना शिक्षा होती, ना संपर्क नहीं पाया पाया गया होता। मतलब कुछ ऐसे लोग होते हैं हैं अपने इंडिया में, तो जो लोग मतलब ना तो उनके पास इतने संसाधन है कि वो ऊपर आ सके, ना उनके पास इतनी शिक्षा है, ना वो किसी के कांटेक्ट में होंगे। तो उसमें क्या कराया है, जिन्होंने भी हमारे संविधान बनाया है उन्होंने उन कमजोर वर्ग के लिए एक आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र बना दिया, विशेष व्यवस्था बना दी कि इसमें ना केवल सिर्फ अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के लोग ही चुनाव लड़ेंगे। तो इससे इन्हें बोलते हैं आरक्षित, क्योंकि कुछ पर्टिकुलर लोगों के लिए उस सीट को हम क्या करा, आरक्षित कर दिया उस निर्वाचन क्षेत्र को। तो क्यों, तो उसको क्या बोल, बोला, आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र, किसी स्पेशल विशेष समुदाय के लिए आरक्षित है ना, अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के लिए, तो इसे बोल दिया हमने आरक्षित चुनाव क्षेत्र, ठीक है। जिसके कारण जो, क्योंकि इसके अगर ये नहीं होगा तो देश की एक बड़े हिस्से की आवाज़ संसद और विधानसभा तक पहुंच नहीं पहुंच पाएगी, क्योंकि हर जगह इनको जो चुनाव लड़ने का मौका नहीं मिलेगा, तो इसलिए आरक्षित चुनाव क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है, ठीक है बच्चों। आप देख लेते हैं मतदाता सूची क्या होती है। मतदाता सूची, वोटर लिस्ट, ठीक है।
हमारे देश में 18 साल से और ऊपर के सभी नागरिकों को चुनाव में बिना किसी भेदभाव के वोट डालने का अधिकार है है ना। ये तो हम पढ़ ही पढ़ ही चुके हैं और हमें पता भी है, चाहे वो अमीर है चाहे वो गरीब है या उसके बहुत रसूख है, मतलब बहुत सारी पावर्स हैं उसके हाथ में, सभी लोग वोट डाल सकते हैं अट्ठारह साल के बाद, उसमें छोटे बड़े का कोई अंतर नहीं है। अब वोट डालने के लिए मतदाता सूची में नाम होना जरूरी है। अगर कई आप देखते होंगे कई बार अपने मम्मी पापा चाचा चाची को कि भाई वोट नहीं डाल के आए क्योंकि हमारा तो वोटर वोटर लिस्ट में नाम ही नहीं था, तो उसमें नाम होना जरूरी है। तो मतदाता सूची के नाम पर वोटर आईडी प्राप्त होता है, आपको पता ही है, आईडी मिलती है सबको, वोटर आईडी आपके घरों में भी होगी। वोट देने जाते समय मतदाता को मतदाता ना पहचान पत्र ले जाना पड़ता है, या फिर कोई अन्य पहचान पत्र हो, कई बार उसके बिना भी काम चल जाता है, जैसे कोई निर्धारित भाई ये लेके आना है तब वोट पड़ेगी, तो ज़्यादातर क्या है मतदान वोटर आईडी से पड़ती है, ठीक है, जिससे किसी एक का वोट दूसरा न डाल पाए। ये प्रिकॉशन क्यों लिए जाते हैं? क्योंकि एक मान लो एक लोग किसी दूसरे की फर्जी वोट ना डाल पाए, अपनी वोट वो खुद ही डाले, इसलिए उसको अपनी आईडी दिखानी पड़ेगी कि भाई ये मैं ही हूँ जो वोट डालने आया हूँ जिसकी, ठीक है। अब ये तो हो गई हमारी जो वोटर लिस्ट के बारे में। अब देखते हैं उम्मीदवारों का नामांकन कैसे होता है। देश में राजनीतिक पार्टी अपने अपने उम्मीदवार मनोनीत करती हैं। बीजेपी अपना कैंडिडेट खड़ा करेगी, कांग्रेस अपना करेगी, आम आदमी पार्टी अपना करेगी, समाजवादी पार्टी अपना करेगी, ऐसे करती है। तो जिन्हें पार्टी का चुनाव चिन्ह और समर्थन मिल जाता है, है ना। अगर एसपी से लड़ेगा तो साइकिल के चुनाव चिन्ह पे लड़ेगा, बीजेपी से लड़ेगा कमल के पे लड़ेगा, और कांग्रेस से लड़ेगा हाथ के पे लड़ेगा, आम आदमी पार्टी से लड़ेगा तो झाड़ू पे लड़ेगा। तो उनके चुनाव चिन्ह है ना, तो उन्हें वो मिल जाता है। उसे आम भाषा में हम क्या कहते हैं, टिकट कहते हैं। मतलब इस तरीके से होता है उम्मीदवारों का नामांकन। जो टिकट मिलता है, राजनीतिक दल अपने उम्मीदवार खड़े करते हैं और उनको उनका चुनाव चिन्ह और समर समर्थन दे देते हैं और अपने पार्टी से उनको टिकट दे देते हैं। ऐसे होता है उम्मीदवारों का नामांकन, ठीक है। आपको बहुत अच्छे से समझ में आया हूँ, आया होगा, आशा करती हूँ मैं ऐसा। चुनाव लड़ने के इच्छुक हर एक उम्मीदवार को नामांकन पत्र भरना पड़ता है। ऐसे नहीं कि हमारी इच्छा है तो ऐसे ही हो जाएगा, उसके लिए एक फॉर्म भरने पड़ेगा, है ना, नामांकन पत्र, जिसमें उम्मीदवार अपने खिलाफ चल रहे आपराधिक मामले, अपनी संपत्ति, शैक्षिक योग्यता आदि का ब्यौरा देते हैं। जो नामांकन पत्र भरा जाता है तभी तो पता चलता है कि किस नेता के पास कितनी संपत्ति है, है ना। तभी तो न्यूज़ में आता है भाई पहले तो इतनी थी और पाँच साल में इतनी हो गई, उसकी संपत्ति कितनी है, उसने पढ़ाई लिखाई कितनी करी है, या फिर उसके खिलाफ कोई आपराधिक मामला है या नहीं, तो ये सब चीज़ उसको लिखना पड़ता है इसमें, तब जाकर उम्मीदवार का नामांकन पूरी प्रक्रिया पूरी होती है, ठीक है। जो भी इच्छुक है नामांकन पत्र भरो और उसमें अपनी सारी डिटेल डालो, तो वो क्या कहते हैं, वो क्या करेगा, वो चुनाव के लिए फिर एलिजिबल हो जाता है।
आप देखते हैं मतदान और मतगणना। मतदान केंद्र पर मतदाता अपना वोट अपनी पसंद के उम्मीदवार को देता है, है ना, अपनी पसंद के उम्मीदवार को तो देते हैं। मतदान हो जाने के बाद वोटिंग मशीनें को सील करके सुरक्षित जगह पे पहुंचाया जाता है, क्योंकि अब वोटिंग मशीन से वोटिंग होती है तो उनको सेफ जगह पे रख दिया जाता है जब वोटिंग हो जाती है, और तय तारीख पर उन सभी मशीनों को खोलकर मतों की गिनती होती है, है ना। ये पहले से ही डिसाइड होता है कि उस दिन वोटों की गिनती शुरू हो जाएगी, है ना। तो उनकी एक डेट फिक्स होती है कि उस दिन वोट गिनी जाएंगी, जहां सभी दलों के एजेंट मौजूद होते हैं, जिससे कोई धांधली ना हो सके, जिससे मत, यही लिखा है, जिससे मतगणना निष्पक्ष ढंग से हो सके, मतलब किसी का फेवरेटिज्म फेवरिज्म कुछ ना हो और उसमें जैसा है जितनी जिसकी है वो सब हो सके, किसी को कोई शंका न रहे। किसी चुनाव क्षेत्र में सबसे ज़्यादा मत पाने वाले उम्मीदवार को विजयी घोषित करा जाता है। मतलब अगर एक चुनावी क्षेत्र में 10 लाख वोट हैं तो जिसको भी सबसे ज़्यादा, मान लो 5 बंदे वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं, कि जिसको भी उनमें से सबसे ज़्यादा वोट मिलेगी वो जीत लिया जाता है, चाहे एक वोट से जीते, चाहे 10 से, या 10 मतलब 10 लाख वोट हैं तो चाहे 5 लाख से जीते, जो सबसे ज़्यादा वोट लाएगा मिलेगी जिसको, वो जीत जाता है, है ना। तो ये होती है हमारी चुनावी प्रक्रिया। अब देख लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। और बच्चों अगर आपने ध्यान से सुना है ना तो आपको मेरे आंसर्स बताने की जरूरत भी नहीं है। चलो देख लेते हैं इसके आंसर्स। आम चुनाव और उपचुनाव में क्या अंतर है? तो आम चुनाव हर 5 साल के बाद लोकसभा और विधानसभा के जो चुनाव होते हैं उन्हें आम चुनाव कहते हैं। और उपचुनाव क्या होते हैं? उपचुनाव जब, इसको अगली लाइन से लिख लेना आप, आम चुनाव एक लाइन में और उपचुनाव अगली लाइन में। उपचुनाव जब किसी क्षेत्र में कोई सदस्य प्रतिनिधि की मृत्यु की स्थिति से उस क्षेत्र में दोबारा चुनाव होते हैं उसे कहते हैं हम उपचुनाव। ठीक है, चलिए ये हो गया पहला क्वेश्चन। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, सांसद और विधायक में क्या अंतर होता है। तो अभी तो मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया, तो वही लिख दो। लोकसभा चुनाव क्षेत्र में चुने गए प्रतिनिधि को सांसद कहते हैं और राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को विधायक कहते हैं। इतना लिख दिया, बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट है ये आंसर, इस पे आपके कोई नंबर नहीं काट सकता क्योंकि हमने इसमें पूरी बात लिख दी एक लाइन में। ठीक है, चलिए अब देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है। मतदाता सूची से आप क्या समझते हैं? तो बता दो मतदाता सूची क्या होती है। हमारे देश में 18 साल और उससे ऊपर के उम्र के सभी नागरिकों को चुनाव में बिना किसी भेदभाव के वोट डालने का अधिकार है। वोट डालने के लिए मतदाता सूची में नाम होना जरूरी है। मतदाता सूची में नाम होने पर वोटर आईडी I card प्राप्त होता है जिसे जिससे वोट दिया जाता है। तो ये क्या होता है? ये होता है आपका मतदाता सूची। अच्छा, आपके अनुसार चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार में क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए? अब बताओ क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए। तो उसके अनुसार, मेरे अनुसार चुनाव, आप अपना आंसर लिखोगे ना तो आप इस तरीके से लिखिए। मेरे अनुसार चुनाव लड़ने के, के लिए, लिए करिए यहाँ पे, के लिए उम्मीदवार में शिक्षित, जिस जिस चुनाव क्षेत्र से लड़ रहा हो उस चुनाव क्षेत्र में रहता हो, वह अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए नहीं बल्कि उस क्षेत्र के लोगों की भलाई करने के लिए की करने की इच्छा रखता हो, ऐसी योग्यता होनी चाहिए, है ना। चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार शिक्षित हो, मतलब ये मेरे, क्योंकि हमारा प्रोस्पेक्टिव पूछा है, हमारी ओपिनियन पूछी है, हम क्या चाहते हैं, तो मेरे अनुसार चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार शिक्षित हो, जिस चुनाव क्षेत्र से चुनाव लड़ रहा है उस चुनाव क्षेत्र में रहता हो और अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए नहीं बल्कि उस क्षेत्र के लोगों की भलाई करने की इच्छा रखता हो, ऐसी योग्यता उसकी होनी चाहिए। क्योंकि संविधान के अनुसार और योग्यताएं हैं लेकिन हमने अपने अकॉर्डिंग देनी है, तो ठीक है, हमारे अकॉर्डिंग ये हो गई। तो बच्चों ये थी आज की आपकी worksheet, होपफुली आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो से हेल्प मिलती है तो बच्चों प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दिया करो, आप देख के चले जाते हो लाइक नहीं करते हो, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आप नए हो, और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लिया करो, जिससे जब भी मैं आपको वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले, ठीक है। और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thank you बच्चों, फिर आऊँगी आपके लिए अगली worksheet लेकर।